इस बार धान किसानों को खरीद पर बोनस के रूप में प्रति क्विंटल दस रुपए देने की तैयारी है। आपको बता दें कि किसानों को प्रति क्विंटल धान की बिक्री पर दो हज़ार पचास रुपये दिया जाएगा, जिसमें दो हज़ार चालीस रुपये प्रति क्विंटल धान की खरीदी खरीदारी पर केंद्र सरकार देगी, जबकि झारखंड राज्य सरकार की ओर से दस रुपये बोनस दिया जाएगा। पिछली बार बोनस एक सौ दस रुपये दिया गया था। पहले से ही बोनस की रकम लगातार कम की जा रही है। केंद्र सरकार के दिशा निर्देश पर झारखंड में राज्य सरकार बोनस देने की परंपरा को समाप्त करने की ओर है। केंद्र का कहना है कि दूसरे राज्यों में जहां बोनस की परंपरा नहीं है, वहां की तुलना में झारखंड में बोनस देने से एक रूपता नहीं रहती, जिससे बिचौलियों का अधिक लाभ मिलता है। इसीलिए सभी राज्यों में धान खरीद पर बोनस ना ही दिया जाए। हाल ही में हुए राज्य स्तरीय अनुवर्षण समिति की बैठक में किसानों को बोनस के रूप में दस रुपये प्रति क्विंटल देने की बात रखी गई है, जिसके बाद इसे लागू करने की दिशा में तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव बताते हैं कि जो भी अंतिम निर्णय होगा वो सभी सदस्यों का होगा। इस संबंध में छठ के बाद स्पष्ट हो जाएगा और किसानों को इसकी जानकारी मिल जाएगी। वहीं पिछली बार किसानों को धान बिक्री पर दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल दिया गया था, इसमें बोनस भी शामिल था। इस बार भले ही बोनस के रूप में दस रुपये देने की तैयारी है, लेकिन कुल मिलाकर इस बार भी पिछली बार की तरह ही दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल की राशि दी जा रही है। किसानों को सिर्फ बोनस को लेकर ही निराशा होगी, लेकिन इससे बिचौलियों पर भी लगाम लग जाएगी, खास करके जो नज़दीकी राज्यों से वहां आते थे और बोनस के लिए किसानों का सहारा लेकर मोटी रकम में धान की बिक्री पर बोनस ले जाते थे। पिछले वर्ष सरकार ने किसानों से धान खरीद पर बोनस के रूप में करीब नब्बे करोड़ रुपए किसानों को दिया, जबकि कुल पंद्रह सौ चालीस करोड़ रुपए किसानों के धान की खरीदी पर भुगतान किया गया। मिली जानकारी के अनुसार विभाग इस बार इतनी बड़ी राशि बोनस के रूप में खर्च नहीं करना चाह रही और उन्हीं किसानों को लाभ देना चाह रही है जो धान की खेती खुद से कर रहे हैं, ताकि उन्हें बाजार दर से अधिक कीमत पर धान का मूल्य मिल सके। Bureau report, Market Times T V.